नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं चार नंबर मूलांक के बारे में। चार नंबर किनका मूलांक है? जो लोग चार तारीख को पैदा हुए हैं, जो लोग तेरह तारीख को पैदा हुए हैं और जो लोग बाईस तारीख को जन्मे हैं, उन लोगों का मूलांक चार नंबर है। और चार नंबर दोस्तों राहु का नंबर है। राहु जो कि हमारी बुद्धि को कई बार भ्रष्ट भी कर देते हैं, बुद्धि को कई बार डिस्ट्रॉय भी कर देते हैं, हमें गलत डिसीजन लेने पे इतना मजबूर कर देते हैं कि हमारे आगे पीछे दाएं बाएं सारे रास्ते बंद हो जाते हैं और हमें वो डिसीजन लेना पड़ता है जो डिसीजन हम नहीं लेना चाहते और हमें वो डिसीजन लेना पड़ता है। लेकिन अगर मैं अच्छाई की बात करूं तो हमारी वाणी के प्रभाव से, हमारे डिसीजन के, हमारे लिए गए डिसीजन के बिहाफ पर ये हमें बहुत बड़ी सक्सेस, सफलता भी दे देते हैं। जिन लोगों का भी मूलांक चार नंबर है उनके लिए भी ये साल दोस्तों बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस साल का जो 2023 जो टोटल अंक है वो सात है और सात अंक जो है वो केतु का है और जिसका टोटल अंक सात हो, आठ हो या चार हो, उनके लिए ये तीनों नंबर बहुत ज्यादा सपोर्टिव होते हैं। तो आपकी भी सफलता के रास्ते खुलने वाले हैं, लेकिन सफलता आपको आसानी से नहीं मिलेगी। थोड़े से प्रयास करने पड़ेंगे, लेकिन प्रयास करने में आप लगे रहे, आपने हार नहीं मानी तो सफलता आपके कदम चूमेगी। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। पेट संबंधी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। पत्नी के साथ या अपने क्लोज रिलेशंस में कुछ गलतफहमियां उत्पन्न हो सकती हैं। उन गलतफहमियों को होने से अपने आप को बचा के रखें। सावधानी पूर्वक किसी से भी फोन पे बात करें। कोई आपको रिकॉर्डिंग, आपकी बातें रिकॉर्ड करके आपके सामने वाले जिसके बारे में आप बात कर रहे हो उनको सुना सकता है और आपकी लड़ाई भी करा सकता है। तो ये आपको बहुत ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है कि फोन पर जैसे कुछ उच्च अधिकारी लोग हैं, कुछ ब्यूरोक्रेट्स हैं, फोन पर बात करके ऐसी मुसीबत पड़ सकती है कि उनका सस्पेंशन हो जाए। तो ये जरा सी सावधानी उनको काफी प्रोटेक्ट कर सकती है कि फोन पे आपने किसी के लिए भी कोई नेगेटिव बात नहीं करनी। बीमारी का ध्यान रखना है। जब भी आप किसी यात्रा पर जाते हैं तो एक सफेद पुष्प अपनी जेब में जरूर रख करके ले जाएं। जमा पूंजी शेयर में ना लगाएं, पैसे को शेयर में इन्वेस्ट ना करें, वो पैसा खराब हो सकता है। लेकिन लॉन्ग टर्म शेयर में आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं या प्रॉपर्टी में भी आप अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो पैसा भी आपका बढ़ता चला जाएगा।
ये साल पिछले कुछ सालों के मुकाबले अगर इस साल के एंड तक आपकी सक्सेस देखूं तो बहुत ज्यादा होने वाली है, यानी कि कम से कम पांच से दस गुना सक्सेस आपको इस साल में प्राप्त हो सकती है। तो घबराने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, बस थोड़ी सी आपको अपनी टेक केयर रखनी है। पत्नी के साथ तेज आवाज में बात नहीं करनी, वरना छोटी सी बहस बड़ी मुसीबत अख्तियार कर सकती है। आप किसी से भी बहस करेंगे उसका समय खराब होएगा। तो अपनी पत्नी या पिता या माता या भाई बहन के साथ क्यों बहस करें, क्योंकि जिससे भी बहस करेंगे उसको स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं। तो इस साल आप अपने आपने अपने किसी क्लोज रिलेशन के साथ बहस बिल्कुल नहीं करनी। घर से जब आप निकलेंगे, घर से जब आप निकलेंगे, ओम ह्रीम एंग ओम इस मंत्र का जाप करके निकलें, आपकी सफलता आपको प्राप्त होती चली जाएगी। और अगर घर से निकलते हैं तो एक चुटकी नमक राइट में किसी भी पेड़ की जड़ में या पौधे की जड़ में डालते हुए निकलें तो जो भी आपके रुके हुए काम थे वो रुकावटें समाप्त होंगी और आपके काम बन जाएंगे। इस साल के एंड तक कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या किसी रिलेटिव की तरफ से आपको सुनने को मिल सकती है। जरूर ध्यान दें कि जब किसी लॉन्ग लंबी ट्रिप पे जाएं तो एक सफेद पुष्प जरूर अपने साथ रख के जाएं, तो आपके जो एक्सपेक्टेशन से है उससे भी ज्यादा सक्सेस आपको प्राप्त होगी। तो माता रानी का नाम लें, अपने घर से निकलें, हर काम में सफलता आपको मिलेगी। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।